नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ धनु लगन व वृषभ राशि के जातकों के लिए गुरु व शनि की युति का प्रभाव। 20 नवंबर 2020 से देवगुरु बृहस्पति व शनि महाराज जो हैं वो मकर राशि में युति करने जा रहे हैं और ये युति चलेगी 6 अप्रैल 2021 तक। तो 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 तक ये जो गुरु व शनि की युति चलेगी उसका क्या प्रभाव मिलेगा धनु लगन व वृषभ राशि के जातकों को। मैंने पहले भी गुरु व शनि की युति पर वीडियो बनाए थे, लेकिन वो वीडियो मैंने राशि के आधार पर बनाए थे। पर जब मैंने देखा कि दर्शक ये कहते हैं कि उनका लगन अलग है, राशि अलग है, तो ऐसी स्थिति में उनको क्या फलित मिलेगा, इसलिए मैंने एक छोटी सी कोशिश करी है कि आपके आपसे ही कमेंट बॉक्स में पूछूं कि आपका क्या कम्बिनेशन है और उसी के आधार पर वीडियो बनाऊं। तो एक दर्शक ने मुझे कमेंट किया था कि उसका कम्बिनेशन है धनु लगन या वृषभ राशि, तो ऐसी स्थिति में धनु लगन व वृषभ राशि को इस गुरु व शनि की युति का क्या प्रभाव मिलेगा, इस वीडियो में हम इसी बात का विचार करेंगे। आप देखिए, आपके सम्मुख है धनु लगन, यानी जो पहला भाव है जिसको कहते हैं लगन, वहां पर नौ नंबर का अंक लिखा हुआ है और इस नौ नंबर के अंक का अर्थ है कि आपका बनता है धनु लगन। और चंद्रमा आपका बैठा है छः छठे भाव में दो नंबर की राशि में। दो नंबर की राशि का मतलब होगा चंद्रमा हो गया आपका वृषभ का, यानी धनु लगन और वृषभ राशि का चंद्रमा। धनु लगन के लिए जरूरी है कि लगन के पहले भाव में नौ नंबर की राशि हो और वृषभ राशि के लिए जरूरी है कि चंद्रमा जो है दो नंबर की राशि में लिखा हो। तो अगर आपका कॉम्बिनेशन धनु लगन और वृषभ राशि का है तो इस गुरु शनि की युति का आपको क्या प्रभाव मिलेगा। तो सबसे पहले हम बात करें धनु लगन के लिए, तो धनु लगन पे अभी तो पाँच नवंबर 2019 से देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में चल रहे थे। अब देवगुरु बृहस्पति 20 नवंबर 2020 को आपके दूसरे भाव में आ जाएंगे मकर राशि में, और वहाँ पे शनि महाराज ऑलरेडी बैठे हुए हैं। तो आपके जो कुटुंब का भाव है धन भाव, धन भाव में गुरु और शनि का नीच भंग राजयोग बन जाएगा 20 नवंबर 2020 से, जो 6 अप्रैल 2021 तक रहेगा। अब ये ये जो राजयोग बन रहा है वो धन के भाव में बन रहा है और यहाँ पर धनेश शनि गोचर में सौ राशि के चल रहे हैं और धनेश शनि की दृष्टि एकादश भाव पर भी है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, यानी एकादश भाव पर शनि अपनी उच्च राशि को देख रहे हैं। तो धन के लिए गोचर बहुत शानदार है। दूसरा, गुरु जो है दो पाँच सात नौ और ग्यारह का अच्छा फल देते हैं। तो गुरु दो पाँच सात नौ ग्यारह का अच्छा फल देते हैं, गुरु दूसरे भाव में आ रहे हैं। इस प्रकार ये धनु लगन के लिए गोचर बिल्कुल पॉजिटिव है और गुरु उनको अपने सारे शुभ फल देने वाले हैं। अब हम बात करें वृषभ राशि के लिए। वृषभ राशि के लिए बात करें तो पाँच नवंबर दो दो हज़ार उन्नीस से देवगुरु बृहस्पति आपके अष्टम में चल रहे थे।
और अब देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्य भाव में आ जाएंगे 20 नवंबर 2020 को। जब देवगुरु जो है अष्टम में चलते हैं तो बहुत अधिक नेगेटिविटी आती है, चाहे आप जॉब करते हो, व्यापार करते हो, आपकी रूटीन लाइफ में भी कई तरह के संकट आते हैं, क्योंकि अष्टम का गुरु जो है कई तरह के संकट जीवन में पैदा करता है। वही वृषभ राशि के जातकों के संग चल रहा था 5 नवंबर 2019 से। अब जो है 20 नवंबर 2020 को देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्य भाव में आ जाएंगे और शनि महाराज की संग युति बना लेंगे, तो आपके भाग्य भाव में नीचभंग राजयोग बन जाएगा, तो आपका भाग्य भाव बहुत बली हो जाएगा। अब इसमें इंपॉर्टेंट देखिए कि लाइफ में आदमी को या तो पैसा चाहिए या भाग्य चाहिए। यहाँ पे धनु लगन है तो यहाँ पे पैसे का भाव बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, धन भाव में नीचभंग राजयोग बन गया। और वृषभ राशि की बात करें तो यहाँ भाग्य भाव में नीचभंग राजयोग बन गया। यानी अगर ये कॉम्बिनेशन है धनु लगन वृषभ राशि तो ये बहुत शानदार कॉम्बिनेशन है। इस नीचभंग राजयोग से आपको बहुत अधिक लाभ होगा। अब देव गुरु बृहस्पति के जो है आपको धनु लगन का भी बहुत अच्छा लाभ देंगे और वृषभ राशि का भी बहुत अच्छा लाभ देंगे। तो आपको क्या क्या लाभ मिल सकते हैं? सबसे पहली बात, कैरियर के लिए बहुत शानदार समय है कि एक तो धनभाव में आपका नीचभंग राजयोग बन रहा है, एक भाग्य भाव में नीचभंग राजयोग बन रहा है। यानी आप मेहनत तो करेंगे, मेहनत करने के साथ ही आपके भाग्य का पूरा साथ होगा और आपके कई काम जो है मेहनत के साथ आपके भाग्य से भी बन जाएंगे। पहली बात, अगर आपके पास जॉब नहीं थी, आपकी धनु लगन और वृषभ राशि है, तो आपको इस समय जॉब मिल सकती है, आप तैयार हो जाएंगे, जॉब आपको मिल जाएगी। और अगर आप वर्तमान जॉब से संतुष्ट नहीं थे तो आप अपनी जॉब भी इस अवधि में बदल सकते हैं। जो धनु लगन व वृषभ राशि के जातक शादी के योग्य हैं उनके विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं और 20 नवंबर 2020 से 6 अप्रैल 2021 के बीच में उनका विवाह भी हो सकता है। अगर आप नवविवाहित दंपत्ति हैं और संतान प्लान करना चाहते हैं तो संतान सुख भी मिल सकता है, क्योंकि गुरु की दृष्टि पंचम पर होगी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9, गुरु की दृष्टि पंचम में होने के कारण आपको संतान सुख भी मिल जाएगा और संतान से जुड़ी आपको कोई खुशखबरी भी मिलेगी। साथ ही अष्टम में बैठ के गुरु जो आपके काम में बाधाएं दे रहे थे वो आपकी काम की बाधा खत्म होगी और साथ ही लगन के गुरु जी आपके जो खर्चे वगैरह बढ़ा रहे थे वो खर्चे वगैरह भी आपके खत्म होंगे, खर्चे खत्म होंगे, काम की बाधा खत्म होगी और आपके लिए ये जो रिजल्ट आएगा धनु लगन और वृषभ राशि का वो आएगा रिजल्ट पॉजिटिव 100%। ये रिजल्ट 100% पॉजिटिव आएगा। और अगर आपकी इसमें दशाएं बहुत अच्छी चल रही होंगी तो आपको रिजल्ट बहुत बढ़िया मिलेगा। जैसे आपकी लग्नेश गुरु की दशा चल रही होगी या दशमेश बुध की दशा चल रही होगी या धनेश शनि की दशा चल रही होगी या लाभेश शुक्र की दशा चल रही होगी तो ये आपको रिजल्ट पूरा 100% ही मिलेगा। लेकिन ऐसा हो सकता है कि किसी ऐसे ग्रह की दशा चल रही हो जो आपके छठे आठवें बारहवें भाव में नीच राशि का बैठा हो, तो हो सकता है थोड़ा सा इसमें कुछ कटौती हो जाए, इस, इस जो आपको रिजल्ट आ रहे हैं 100% में थोड़ी सी कटौती हो जाए। क्योंकि रीजन क्या होता है, हम जो फलित बताते हैं वो हम दशा और गोचर दोनों से बताते हैं। जैसे हमने आपको गोचर बता दिया, अब इस गोचर के संग दशा अनुकूल है तो बिल्कुल आपको अनुकूल रिजल्ट मिलेगा, सब कुछ पॉजिटिव मिलेगा। लेकिन दशा के संग अगर गोचर के संग दशा थोड़ी सी नेगेटिव है तो ये रिजल्ट जो पॉजिटिव आ रहा है वो थोड़ा सा कमजोर आ जाएगा। पर ओवरऑल मेरा ये मानना है कि अगर आपका धनु लगन या वृषभ राशि का कॉम्बिनेशन है तो ये गुरु या शनि की युति जो 20 नवंबर से बनने जा रही है वो आपके लिए दो बातों में तो बहुत शानदार सिद्ध होगी।
एक तो धन से जुड़े मामलों में, अगर धन के कारण आपका कोई काम रुक रहा था वो सारे काम हो जाएंगे, आपके पास रुका हुआ धन आ जाएगा, धन से जुड़ी आपकी प्रॉब्लम दूर होगी। आप जॉब भी ज्वाइन करेंगे तो ज़्यादा पैसे की जॉब, ज़्यादा पैसे की जॉब में ज्वाइन कर पाएंगे। साथ ही आपको भाग्य का बहुत साथ मिलेगा। अगर आप कोई ऐसा काम करते हैं जो जोखिम भरा है और जिसमें भाग्य का बहुत भरोसा होता है और आपका धनु लग्न और वृषभ राशि का कॉम्बिनेशन है, तो ये 20 नवंबर से लेकर 6 अप्रैल 2021 तक का समय आपका बहुत शानदार जाएगा। तो दर्शकों, मैंने आपको बताने की कोशिश करी कि आपका धनु लग्न और वृषभ राशि है तो आपको 100% पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर आपका भी कोई कॉम्बिनेशन है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा, मैं हो सकेगा तो उस पर वीडियो बनाऊंगी। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।